नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Namrata और आप सभी लोगों का beauty tips Namrata चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, क्या आप भी परेशान हैं अपने सफ़ेद बालों से और आप अपने बालों को नेचुरल तरीके से काला करना चाहते हैं? यदि हाँ तो ये वीडियो देखना पूरा। दोस्तों, आज का जो मैं नुस्खा बता रही हूँ, इस नुस्खे से आपके बाल बिल्कुल नेचुरल तरीके से काले हो जाएंगे, सिल्की हो जाएंगे, शाइनी हो जाएंगे, साथ ही साथ बालों की ग्रोथ अच्छी हो जाएगी और बालों को पोषक तत्व भी मिलेंगे मात्र इस नुस्खे से। तो दोस्तों, सबसे पहली सामग्री यहाँ पर हमें लेना है, ये है दोस्तों वैसलीन। इसको आप चाहे तो वैसलीन बोल लीजिए या फिर पेट्रोलियम जेली भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने वैसलीन ले लिया है एक चम्मच। दोस्तों, ये जो वैसलीन होता है ये हमारे बालों को मॉइस्चराइजिंग प्रदान करता है, साथ ही साथ हमारे बालों को काला करता है, क्योंकि दोस्तों वैसलीन में होता है एंटीऑक्सीडेंट गुण और एंटीबैक्टीरियल गुण, जो कि हमारे बालों की स्कैल्प की रक्षा करता है और बैक्टीरिया से बचाता है। साथ ही साथ बालों को काला यानी कि नेचुरल तरीके से काला करने में बहुत तेज़ी से मदद करता है ये वैसलीन। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, सर्दियों का मौसम चल रहा है और इस मौसम में थोड़ा सा वैसलीन जमा हुआ होता है, तो मैं आगे तरीका बताऊंगी, तो वीडियो में बने रहिए। तो अब इसके बाद में हम इसमें दूसरी सामग्री लेंगे, ये है दोस्तों नारियल का तेल यानी कि कोकोनट ऑयल। नारियल का तेल आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, किसी भी अच्छी कंपनी का। नारियल का तेल हमारे बालों को क्या करता है, मॉइस्चराइजिंग देता है, हमारे बालों को लंबा बनाता है, घना बनाता है, शाइनिंगदार बनाता है, चमकदार बनाता है। बालों अगर आपके दो मुँहे बाल हो गए हैं तो दो मुँहे बाल भी आपके सही कर देगा, यानी कि दो मुँहे बाल होने से बचाता है। आ समय अगर आपके बाल सफ़ेद हो रहे हैं तो आ समय आपके बाल सफ़ेद होने से बालों को बचाएगा, बालों को जड़ से काला करेगा ये नारियल का तेल। यानी कि जो भी सामग्री मैं इस नुस्खे में यूज कर रही हूँ, ये सभी सामग्री आपके बालों को काला करेगा, घना बनाएगा, शाइनिंगदार बनाएगा, लंबा बनाएगा और साथ ही साथ आपके बालों की हर एक प्रॉब्लम समाप्त हो जाएगी, बालों की ग्रोथ अच्छी होने लगेगी। आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने करीबन डेढ़ चम्मच इसमें नारियल का तेल डाल दिया है। अब मैं आपको बता दूं, अगर आपको ऐसा लगता है कि ये तेल जमा हुआ है, डबल बॉयलर मेथड का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने गर्म पानी ले लिया है कटोरी में और इस पानी के ऊपर मैंने रख दिया है इस कटोरी को। तो आप इस तरीके से रख करके इसको पिघला सकते हैं, यानी कि ये अच्छे से पिघल जाएगा। तो आप ये मेथड अपना सकते हैं, नहीं अपना सकते हैं तो आप बस कटोरी को धूप में रख दीजिए पाँच मिनट के लिए, तो वहाँ पे भी ये पिघल जाएगा। दोस्तों, इस नुस्खे को ट्राई ज़रूर करना और आप देखना आपको रिजल्ट आठ दिन में ही दिख जाएगा। तो अब आपको करना क्या है, यहाँ पे मैंने इसको ये देख सकते हैं मैंने इसको पिघला लिया है। अब मैं इस कटोरी को हटाती हूँ। अब इसके बाद में हमें कुछ सामग्री और भी इसमें यूज करनी है। अब दोस्तों हम इसमें क्या डालेंगे, एलोवेरा। एलोवेरा जेल हमारे बालों को क्या करता है, एलोवेरा में एंटीबायोटिक, एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जो कि हमारे बालों की स्कैल्प पर अगर किसी प्रकार का इन्फेक्शन है तो उसको ये ख़त्म करता है। साथ ही साथ बालों की ग्रोथ भी अच्छा करता है, बालों को जड़ से काला भी करता है, बालों को घना सिल्की शाइनी भी बनाता है, लंबा भी बनाता है। बालों की हर एक प्रॉब्लम, बालों की हर एक समस्या को ये एलोवेरा भी समाप्त करता है और बालों को काला करता है। यानी कि बिल्कुल नेचुरल तरीके से आपके बाल काले होंगे, बालों में एक भी प्रॉब्लम नहीं रहेगी। अब यहाँ पे हमें लेना है एलोवेरा जेल। आप चाहें तो मैंने जो पत्ती दिखाई है ताज़ा एलोवेरा ले सकते हैं, ताज़ा एलोवेरा का जेल, या फिर आप मार्केट का भी ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे मार्केट का ले रही हूँ। तो हम इसमें एलोवेरा जेल कितना डाल देंगे? मार्केट वाला हम इसमें एलोवेरा जेल डालेंगे एक चम्मच, और आप जो ताज़ा पत्ती का एलोवेरा ले रहे हैं तो उसका भी एक चम्मच आप मिला सकते हैं। तो चलिए मैंने इसमें एक चम्मच एलोवेरा जेल ले लिया है। दोस्तों ये एलोवेरा जेल आप सभी लोग जानते हैं कि बालों के लिए बिल्कुल वरदान है। आप इतना समझ लीजिए कि बालों के लिए वरदान है, बालों को मॉइस्चराइजिंग देगा, साथ ही साथ बालों की हर एक समस्या को दूर करेगा। बालों की जो जड़ें होती है ना, जो स्कैल्प होता है, उसको भी ये क्लीन करेगा। और यानी कि ये किसी को रूसी हो जाती है, किसी को बाल झड़ने की समस्या होती है, तो बालों का झड़ना भी बंद हो जाता है। और बालों की जो रोम छिद्र होते हैं उनको भी साफ करता है, क्योंकि हमारी जो त्वचा है वो शुद्ध ताज़ी हवा लेगी तो दोस्तों बालों की ग्रोथ भी अच्छी हो जाएगी, साथ ही साथ बाल काले घने होने लगेंगे। तो अब आपको क्या करना है, इस नुस्खे को आपको लगाना है अपने बालों में। मैंने आपसे बताया है कि अगर आपको ऐसा लग रहा है कि ये नुस्खा जम गया है तो आप बस कुछ ना करें, डबल बॉयलर मेथड को यूज करिए और इसको पिघला करके अपने बालों में अप्लाई कर लीजिए। तो दोस्तों आपको करना क्या है, बालों की जड़ों में अच्छे से इस नुस्खे को लगाना है, क्योंकि दोस्तों जो बाल सफ़ेद होते हैं हमेशा बालों की जड़ों से ही होते हैं। तो आप क्या करें, बालों की जड़ों में, पूरे बालों की जड़ों में, बालों की स्कैल्प पर यानी कि सिर की स्कैल्प पर अच्छे से इसको लगा करके और मसाज कर दीजिए। मसाज आपको लगातार 10 मिनट के लिए करना है और उसके बाद में आपको क्या करना है, अपने बालों को छोड़ देना है। आपको बस करना क्या है कि कुछ थोड़ा सा कपड़ा वगैरह कुछ ढक लीजिए बालों में, ताकि बालों में धूल मिट्टी ना लगे। तो आप इसको, ये मेथड आप रात में भी कर सकते हैं, आप चाहे तो नहाने से पहले भी कर सकते हैं। तो आप इसको लगा करके दो से तीन घंटे के लिए छोड़ दीजिए, मसाज करके दो, दो से तीन घंटे के लिए छोड़ दीजिए और उसके बाद में आप अपने बालों को किसी भी माइल्ड शैम्पू से साफ कर लीजिए। दोस्तों इतना करना, इससे आपके बालों को पोषक तत्व तो मिलेगा, आपके बालों को विटामिन्स मिलेंगे, मिनरल्स मिलेगा और आपके बालों को मॉइस्चराइजिंग मिलेगा, जिससे कि आपके बाल काले, घने, सिल्की, शाइनी, लंबे हो जाएंगे और आपके बालों, जैसे दो मुँह की समस्या होती है, वो दो मुँह बालों की समस्या भी समाप्त हो जाएगी। बालों की हर एक समस्या समाप्त होकर के आपके बाल काले घने हो जाएंगे, लंबे हो जाएंगे, बाल आपके देखने लायक होंगे। और इस नुस्खे को आप क्या करेंगे, हफ्ते में दो बार ज़रूर यूज करें। दो बार इसे यूज करना है, इसमें कोई भी केमिकल नहीं है, आप घबराएं बिल्कुल नहीं, आराम से यूज करिए। इससे आपके बालों को कोई भी नुकसान नहीं होगा, आपके बालों का झड़ना बंद हो जाएगा, आपके बालों में अगर रूसी है तो रूसी भी खत्म हो जाएगी और साथ ही साथ बाल भी काले हो जाएंगे। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें।